सभी को नमश्कार है, सभी को अभी नंदने कैसे हैं, सभी लोग उमीद करते हैं, सभी लोग अच्छे हैं और जीवन का अनन ले रहे हैं जब आप छोटे छोटे trades लेना शुडू कर देते हैं तो कुछ चीजें आपको बाजार में जाननी ज़रूरी होती है और आज ये एपिसोड उसी से related है सही strike price selection करना भी बहुत ज़रूरी है उतना ही ज़रूरी है जितना ज़रूरी की आपके लिए ये है कि सही जगह से trade ले क्योंकि सही strike price selection नहीं करने से क्या होगा सही strike price selection नहीं करने से आपका premium consolidate होके option में down हो जाएगा कई बार बाजार आपके favor में रहेगा कई बार बाजार आप जिस direction में चाहते हैं उस direction में जाएगा भी लेकिन आपके premium की सही value आपको प्राप्त नहीं होगी यह ठीक वैसा ही है जैसा की सही valuation करना आपकी चीज का सही दाम जितिनी मेहनत किये उतना पैसा मिलना चाहिए आपको तो इसी बारे में आज की एपिसोड में बात करेंगे और इस एपिसोड को पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, एक एक क्वाइंट महत्वोड है, कॉपी पेन हाथ में नहीं लेकर बैठ जाईए और लिखना शुरू करने जीए, अब सपोस करिए कि निफ्टी में आप ट्रेड कर रहा है या बैंक निफ्टी में आप ट्रेड कर रहा है, और बैंक निफ्टी में यहाप बैंक निफ्टी में लगा लेता हूँ, बैंक निफ्टी में आप ट्रेड कर रहा है, तो 11th of October की एक्सपारी है और बैंक निफ्टी में आप एक ट्रेड लेके बैठे को हैं और वोद को क्या करना चाहते हैं हैं तो दो चीजे हुती हैं अब बता है कि से कहा तक चलेगा किस वैल्यू पर जाथके आपको ट्रेड लेले तो सबस करे símah material मुझे खरीदना एकक्षेशन आप सपोर्ट पर कहा है extension of support यह हमारा support है 42,200, volume का support है, volume पर click किया, मेरा extension of support आगया 42,080, लेकिन यह spot की value है, बहुत सारे लोग confused होते हैं कि spot है कि future है, यह spot price है, underlying price है, इस spot price को हमको क्या करना पड़ेगा, इस spot price को हमको future में convert करना पड़ेगा, इस spot पर click करिए, यह नीचे यहाँ पर spot price, future price आपको दिख रहा है, अभी spot कितना दिख रहा है, 44,213 यह बाजार का भाव है, यहाँ पर लिखके देख लीजे, 44,213 यह market price है, अगर हम इसको future में convert कर दें, तो हम इसको future में जैसे ही convert करेंगे, तो यहाँ पर देखिए, अब बाजार का भाव क्या आजाएगा, 44,402, यह future का price है, यह दोनों में difference है, अब हमको यह imaginary line future price के हिसाब से दिखाई दे रही है, यह यहाँ पर आपको support, resistance की definitions वही रहेंगी, याद रखिएगा, क्योंकि जितनी भी support and resistance की definitions बनी हुई है, वो बनी हुई है spot price के according, इस बात का हमेशा ख्याल रखिएगा, तो अब जो calculations होती है, वो भी spot और future दोनों की होती है, हमेशा spot और future दोनों की calculation होती है, तो अब यह तो future की price, तो अगर आपको future में trade करना है, तो आप यहाँ से future की value निकाल सकते हैं, extension of support यानि कि 44,200 के volume पर आप click करिए, value जो आएगी, 44,271 यहाँ से आपको trade लेना है, यह हो गई future price, spot में क्या value आ रही थी, जाके देख लीजे, इसी को मैं spot में convert करूँ, तो spot में 44,200 की value आ रही थी, 44,082 यह spot है, और उसी को आप future में convert कर दें, तो future में यही value आ रही है, 44,271 यह future है, तो future में खरीदना है तो इस price पर, spot में आप index में trading नहीं कर सकते हैं, stocks में आप कर सकते हैं, index में spot में कोई trading नहीं हो तो future में खरीदना है, तो आपके लिए यह value है, इसी तरीके से बेचना ह यही ट्रेडिंग अगर आपको आप्षिन में करनी है तो कैसे करेंगे इस wallow को option में कैसे convert करते हैं सेम यहां पर देखिए ध्यान से यहां पर आपको इसको convert कर लीजिए spot में spot में convert करना जरूरी है इसके बाद आप इसको क्लिक कर दीजिए OC पर OC पर क्लिक करते ही expiry select कर लीजिए सही वाली सही expiry select कर ली आपने bank nifty की अब OC पर क्लिक करते ही आपकी extension of support कितनी आ रही है 44,082 यह 44,082 option में कैसे convert होगा मान लीजिए कि आप एक call option खरीदने वाले हैं जब बाजार 44,082 पर पहुंचेगा सही strike price को इसके बारे में हम लोग बात करेंगे पहले उस strike price को select कैसे करेंगे मान लीजिए आप 44,000 का एक call option खरीदने वाले हैं जिसकी value अभी 432 है तो अभी है अभी market 213 पर चल रहा है तब है अब आपको एक limit order लगाना है क्योंकि आप नहीं चाहते हो कि बाजार वहां आए और all of sudden वहां से जंप हो जाए तो आप trade न ले पाओ आपको छूट जाएगा तो आपको एक limit order लगाना पड़ेगा limit order लगाने के लिए आपको एक value चाहिए कि कौनसी value का option में ट्रेड लगाओ अगर मुझे option में trade करना है तो future तो मिल गया हमको future में वहां की limit लगा लेंगे option में कौनसी value की limit लगाओ तो हमारा price क्या है हमारी price की अगर हम लोग बात करेंगे तो हमारी price है 44,082 हमारा मान लीजे strike price कौन सा है selection हम लोग सीखेंगे strike price का next episode में मान लीजे हम लोग 44,000 की strike price को call option खरीदने वाले हैं अभी इसकी value चल रही है 432 लेकिन जब market 44,082 पे पहुँचेगा तो क्या होगा इ इसके लिए इसके ठीक सामने ये देखिए OC में एक box दिया हुए है बहुत simple है इस box में आपको क्या करना है इस box में आपको आकर के आपको सिर्फ 44,000 के सामने जो भी strike price आप select कर रहे हैं ऐसा नहीं कि किसी भी box में लिख देंगे हर एक strike price के call के सामने boxes बने हुए हर एक strike price के put के सामने boxes बने हुए हर एक strike price के call के सामने भी boxes बने हुए हैं और हर एक strike price के put के सामने भी boxes बने हुए हैं ये boxes जिस भी strike price का call या आप put खरीदने जा रहे हैं उस particular strike price के सामने वाले box में आपको वो value लिखनी है और calculate button पर click कर देना है साइड में जहां पर अभी जीरो जीरो लिखा हूँ आपको दिखाई दे रहा है वहाँ पर वैल्यू आ जाएगी और वही वैल्यू आपकी ट्रेडेबल वैल्यू होएगी कैसे होगा करके दिखाता हूँ हमारा एक्स्टेंशन आप सपोर्ट है 44,082 हमको 44,082 पर जाकर के सपोर्ट कर ये कॉल अप्शन खरीदना है 44,000 का कॉल अप्शन खरीदना है 44,000 के सामने लिखा मैंने 44,082 लिख्या लिख के कैलकुलेट कर दिया अब ध्यान से देखिए वैल्यू आगई कितनी वैल्यू आई 345 रुपीज आगई यानि कि जब ये मार्केट 44,213 से नीचे गिर करके 44,082 पर पहुँचेगा तो हमारा ये 432 रुपीज का प्रीमियम 345 रुपीज का हो चुका रहेगा यानि कि जो हमको लिमिट ओडर लगाना है वो 345 के आसपास का लगाना है ये लिमिट ओडर हम लगा देंगे मार्केट वहाँ पहुचेगा ये एक्जिक्यूट हो जाएगा और इसी तरीके से हम अपने टार्गेट को भी कैलकुलेट कर लेंगे मालीजे वहाँ पर जब मार्केट पहुँच जाएगा उसके बाद ऊपर आते समय मुझे डबलू टीबी पर टार्गेट लगाना है मालीजे इसका ब्रेक आउट दिखा दे रहा है मालीजे एक्स्टेंशन आप रेजिस्टेंस करना है तो जब मार्केट वहाँ पहुच जाएगा तो ऐसे ही 279 अब उसी स्ट्राइक पर आप क्लिक कहा कर रहे है देखे बहुत सारे लोग इस बात में कन्फ्यूस हो जाते है किसमें कन्फ्यूस हो जाते है कि वो जहां क्लिक कर रहे होते है न उसी के सामने वाली स्ट्राइक प्राइस के सामने कैल्कुलेट करना शूरू कर देते हैं नहीं, आप click कहा करना है, इस बात से कोई लेना देना नहीं है, आपका किस बात से लेना देना है, कि कौन सी strike price आप trade कर रहे हैं, एक बात और होती है, confusion जो आपके मन में आती है, वो confusion में है, कई लोग ऐसे confused हो जाते हैं, किसी दिरी expiry है, तो वो सोचते हैं कि चलो ठीक है, देखिए, trade अगली expiry में करिए, और जब आप अगली expiry में trade करेंगे, तो आपको next expiry यहाँ पर select करनी पड़ेगी, 11th को expiry है, तो आपको 18th select करना पड़ेगा, और अगर मान लीजे, इसका 44,000 आप trade करना चाहते हैं, तो next expiry में आकर कि आपको इसके 44,000 के सामने 44,082 लिख लिखना पड़ेगा, तब जाके यहाँ पर वो value आएगी, calculate करेंगे तो 505 रुपीज, यानि कि ये premium 590 रुपीज का 505 पहुंच जाएगा, तो आपको एकदम clear रहना है, आप जो कर रहे हैं, उस मामले में एकदम clear रहना है कि आप कर क्या रहे हैं, और accordingly अपना limit order लगाना है जो भी strike price आप put side में trade करना जा रहे हैं, मान लिजे आप एक put खरीद रहे हैं, और 11th की expiry में एक put खरीद रहे हैं, तो 11th की expiry select कर लिजे, 11th की expiry में आप एक put खरीद रहे हैं, अब होगा क्या, मान लिजे कि आपको इसके call side के 300 के divergent जो की 44,279 पर है, या पर आपको 44,400 का put खरीदना है, बस इसके 44,400 के put के सामने आजएए, यहाँ पर calculate बटन पर, यहाँ value लिख दीजे, क्या value है, 44,279, calculate पर क्लिक कर दीजे, 282 रुपीज की value आई, या निकी 319 रुपीज का premium 282 चला जाएगा, तो आप put खरीद लिजेगा, यह तरीका होता है, target, मान लिजे, target आपको calculate करना है, एक बार आपका trade हो गया, मान लिजे इसका target कितना है, अब इसका target मान लिजे कि है 44,082, कि जब 44,082 market पहुँच जाएगा, तो मेरा यह 281 वाला premium कहां पहुचेगा, फिर इसी पर लिखिए, इसको हटा दीजे, 279 को, 281 premium नोट करके रख लिजे, अब यहा आपका premium 294 हो गया, तो आपको आपकी entry मिल गई, आपको आपका target मिल गया, entry जो value आई थी, 284 रूपीज के आसपास, वहां आप आप करेंगे put को, 394 हमारा target से 394 पर trade book करेंगे, तो जो भी हमारी entry आ रही है, वो जो भी strategies आप सीख रहे हैं, उस दौरान जो भी entries आ रही है, ऐसे ही easy तरीके से आप calculate कर सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ आपको यहां पर कहां पर click करना है, यह देखिए अभी DOC लिखा हुआ दिखाई दे रहा है, तो जो आप normally कभी भी option chain open करेंगे, nifty का, bank nifty का, कभी भी option chain open करेंगे, तो यहां पर आपको OC लिख के आएगा, इस OC पर आ आसानी से अपना entry point, अपना target, अपना stop loss, यह सब कुछ option में convert कर सकते हैं, that is really easy, तो कैसा लगा आज कई यह वीडियो, कोई सवाल हो तो comment box में जरूर लिख दीजिए, investing daddy channel को subscribe कर लिजिए, bell icon press कर दीजिए, twitter पर अभी तक follow नहीं किया है, to twitter पर follow कर लिजिए, हमारा whatsapp channel नहीं जॉइन किया है, आपने तो description box में लिखा हूँ है, जॉइन कर लिजिए, और अगर आपको चाहिए, LTP के लिखाउंट 50%, वो भी जीवन भर चाहिए, तो आप हमारे community के member बन जाएए, जिसकी एक one time fees होती है, description box में link है, fee होती है 5899, जॉइन करके आप जीवन भर ये discount ले दिए